Hello students, welcome back to math classes. और एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव के टॉपिक को हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं, जहाँ पे एक्सरसाइज 8.3 है, जिसका क्वेश्चन नंबर सेवन है, फर्स्ट पार्ट है, एफ एक्स ये गिवन है। तो ये कह रहा है कि पहले तो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग और स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग आपको फाइंड करना है। एक बार फिर से रिवाइज करवा रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर सिक्स तक जो थे वो भी रिवाइज हो जाएँगे इसके साथ। फर्स्ट डेरिवेटिव फाइंड कर देंगे, you into we लगा दिया भाई डायरेक्ट, एक्स माइनस वन को एज इट इज़ रखा, इसका डेरिवेटिव करोगे तो टू इंटू में एक्स माइनस टू इंटू में वन आ गया, प्लस एक्स माइनस टू का whole square as it is और इंटू में एक्स माइनस वन का डेरिवेटिव वन हो गया। अब क्रिटिकल वैल्यूज़ के लिए तो हमें डेरिवेटिव को तो जीरो के इक्वल रखना पड़ेगा भाई, और जीरो के इक्वल रखेंगे तो यहाँ से बन गया हमारे पास क्या भाई, एक्स माइनस टू को कॉमन ले लिया मैंने, तो फर्स्ट वाले में बन गया टू एक्स माइनस में टू आ गया, प्लस सेकंड वाले से एक्स माइनस में टू आ गया। क्या गया हमारे पास है, एक्स माइनस में टू बन गया यहाँ पे। तो क्या बना भैया अपने पास, x minus two into two x plus x three x minus में फोर आ गया। तो क्या कर दोगे, four critical values. Critical values के लिए फर्स्ट डेरिवेटिव को आप जीरो के इक्वल रखोगे और फर्स्ट डेरिवेटिव को जीरो के इक्वल रखोगे तो यहाँ से क्या आएँगे भाई, x is equals to two आएगी हमारे पास, और क्या आ जाएगी फोर अपॉन में थ्री आ गए। ये टू क्रिटिकल पॉइंट्स आ गए, और क्रिटिकल पॉइंट्स आ गए तो यहाँ से आप लोग क्या कर लो, नंबर लाइन रिप्रेजेंट कर दो। नंबर लाइन पे देखिए आपका पॉइंट क्या है, ये टू है। अब देखिए फोर अपॉन थ्री इसके लेफ्ट आएगा कि राइट आएगा, आप अच्छे से जानते हो, फोर अपॉन थ्री इधर लेफ्ट आ जाए क्योंकि ये वन पॉइंट समथिंग है, ये टू है, क्लियर है। इधर प्लस का इन्फिनेटिव है, इधर माइनस का इन्फिनेटिव है। हमारे पास पॉसिबल इंटरवल्स क्या हो गए, वन टू थ्री। अब इनका हमें साइन चेक करना है, कहाँ पॉजिटिव है और कहाँ नेगेटिव है भाई। तो यहाँ से देखिए greater than two, greater than two अगर लोगे तो पॉजिटिव साइन आएगा भाई। टू से ग्रेटर पुट कर दो यहाँ, ये जो फैक्टर हो रहे हैं, टू से ग्रेटर पॉजिटिव, टू से ग्रेटर पॉजिटिव, तो पॉजिटिव आ गया। टू और फोर अपॉन थ्री के बीच में लेना है आपको, तो ये वन पॉइंट समथिंग है, तो ये सोच लो कि आप वन पॉइंट फाइव ले लो भाई। वन पॉइंट फाइव अगर आपने ले लिया तो ये नेगेटिव आएगा, वन पॉइंट फाइव ले लिया तो ये आपका पॉजिटिव आएगा और ये फाइनली नेगेटिव कहलाएगा। नेक्स्ट है less than four upon three, ये वन पॉइंट समथिंग है तो वन ही ले लो, वन लोगे तो ये नेगेटिव आएगा, ये नेगेटिव आएगा, आपका रिजल्ट क्या कहलाएगा, पॉजिटिव। बोलिए भाई साइन डिसाइड क्लियर हो गया। अब हम लोग अच्छे से जानते हैं कि जहाँ पॉजिटिव है वो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है, जहाँ नेगेटिव है वो स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग है। तो पॉजिटिव तो इन पॉइंट पे है भाई, तो इन पॉइंट्स पे है तो आप लिख दोगे f x is strictly increasing increasing on किस किस इंटरवल पे है, minus infinity to four upon three union two to infinity. Next आप लिख दोगे f x is strictly decreasing, strictly decreasing on किस पे नेगेटिव है, माइन ये है सॉरी प्लस का है, four upon three to two है भाई। ये तो हो गया अब तक जो अपने क्वेश्चन नंबर सिक्स तक के हमने प्रीवियस वीडियो में किए थे वो टाइप। इसी क्वेश्चन में एक पॉइंट इन्होंने और एक्स्ट्रा डाल दिया भाई, और वो पॉइंट क्या कह दिया इन्होंने कि हमारे पास क्या कह रहा है, tangent is parallel to x axis, tangent is parallel to x axis, then find the coordinate of point. जब टेंजेंट एक्स एक्सिस के पैरेलल थी तो आपको ध्यान होगा आप d y by d x is equals to zero लिख रहे थे या नहीं। यहाँ पे फर्स्ट डेरिवेटिव है, इसको जीरो के इक्वल रख देंगे हम, और फर्स्ट डेरिवेटिव को जीरो के इक्वल रख के हमने क्रिटिकल वैल्यूज फाइंड की है या नहीं। क्या है भाई first derivative x minus two और थ्री एक्स माइनस फोर ही तो है। ये जीरो के इक्वल रखने से एक्स की वैल्यू टू आ गई और एक्स की वैल्यू क्या आ गई, फोर अपॉन में थ्री आ गई हमारे पास। ये तो एक्स आ गया भाई, एक्स की वैल्यू पुट कर दो अब किसमें, एफ एक्स के अंदर, तो एफ ऑफ टू ये वाई हो जाएगा, तो एक्स की वैल्यू टू पुट करोगे तो जीरो बनेगा, और यहाँ से f of a four upon three लोगे तो एक्स की वैल्यू आप फोर अपॉन थ्री पुट कर दो, फोर अपॉन थ्री पुट करने से क्या आएगा, फोर अपॉन में ट्वेंटी सेवन आएगा भाई। तो यहाँ से आपके पास नेक्स्ट बन जाएंगे हमारे पास जो कोऑर्डिनेट ऑफ पॉइंट्स है वो कहलाएंगे बेटे टू जीरो, और इधर से बनेगा फोर अपॉन थ्री और फोर अपॉन में ट्वेंटी सेवन। कब है, जब tangent is parallel to x axis. बिल्कुल सेम आपका इसका सेकंड पार्ट है जो कि आप लोगों को खुद करना है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट कह रहा है determine the interval in which the following function are strictly increasing और स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग। कल हमने क्वेश्चन, मतलब कहने का मेरा मतलब ये कि इससे प्रीवियस वीडियो में हमने क्वेश्चन किया था जहाँ फोर डिग्री का क्वेश्चन था भाई, कितने का था, फोर डिग्री का क्वेश्चन था, और आपसे स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग के बारे में फाइंड करवा रहा है। यहाँ भी सेम वही कंडीशन है हमारे पास। एक और क्वेश्चन करवा देता हूँ और रिवाइज हो जाएगा और प्रैक्टिस हो जाएगी आपकी। एट्थ क्वेश्चन का सेकंड पार्ट है भाई, जो कि ऑल इंडिया C B S E two thousand इसमें टू थाउजेंड फोर्टीन कंपार्टमेंट में आया हुआ है। F x is equals to given है थ्री अपॉन में ten x raise to the power four minus four upon five x raise to the power three Minus three x square plus thirty six upon में फाइव एक्स प्लस इलेवन, ये गिवन है। इससे ज़्यादा पावर का कोई फंक्शन यूज भी नहीं करवा रहा है। मैक्सिमम हमसे अगर कोई सॉल्व करवा रहा है तो वो कितनी पावर का करवा रहा है भाई, फोर का करवा रहा है। तो सबसे पहला काम है अपना इसका क्या करना है, डेरिवेटिव करना है भाई। यहाँ से अगर इसका डेरिवेटिव कर दूँ तो थ्री अपॉन टेन इंटू में फोर एक्स क्यूब हो गया भाई, फोर अपॉन में five into three x square बन गया, minus three into two x बन गया, plus thirty six upon five into one आ गया और प्लस जीरो हो गया। अब इसको हम आगे सोल्व करते हैं तो ये आपका टू से टू पे, ये फाइव पे क्या बना, six upon five x cube minus में ट्वेल्व अपॉन में फाइव एक्स स्क्वेयर माइनस का six x plus thirty six upon five. अब हमें तो इसके फैक्टर्स करने हैं भाई, और फैक्टर तो तब कर पाएंगे जब ईजिली इसके डिनोमिनेटर से पहले निपट लें। तो पहले हम एलसीएम ले लेंगे, एलसीएम इस कंप्लीट का फाइव आ गया और फाइव एलसीएम आ गया तो ये बन गया six x cube minus twelve x square minus का थर्टी एक्स और प्लस का थर्टी सिक्स हो गया भाई यहाँ से। तो यहाँ से अपने पास अब क्या बन गया, सिक्स न्यूमरेटर से कॉमन आ रहा है भाई, तो ये हो गया सिक्स अपॉन में फाइव इंटू में सिक्स कॉमन ले लिया तो एक्स क्यूब माइनस का टू एक्स स्क्वेयर बन गया, माइनस का फाइव एक्स बन गया और प्लस का सिक्स बन गया। अब ये फिर से वही क्यूबिक वाली कहानी आ गई भाई, फैक्टर्स तो करने पड़ेंगे हमें, और जब ऐसा केस आएगा तो फैक्टर होंगे भी, ऐसा भी नहीं है कि उसके कोई फैक्टर्स नहीं बनेंगे। तो यहाँ से आप इसके फैक्टर बना लेना, जो भी ट्रायल मेथड जो भी यूज़ करना चाहो। मैं इसके फैक्टर्स डायरेक्ट लिख रहा हूँ, एक्स माइनस वन बनेगा, एक्स प्लस टू बनेगा और एक्स माइनस थ्री बनेगा, ये इसके फैक्टर्स आ गए। उसके बाद क्या करना है, four critical values, critical values के लिए फर्स्ट डेरिवेटिव को जीरो के इक्वल रख देंगे और जीरो के इक्वल रखने से एक्स की वैल्यू वन माइनस टू और थ्री आ जाएगी। क्या क्या वैल्यू आएगी, वन माइनस टू और थ्री वैल्यू आ जाएगी। ये करने के बाद हम लोग क्या कर देंगे, वही नंबर लाइन की हेल्प ले लेंगे। सबसे कम माइनस का टू, उसके बाद प्लस का वन, उसके बाद प्लस का थ्री, इधर प्लस का इन्फिनेटिव, इधर माइनस का इन्फिनेटिव। अब किसी प्रकार से हमें इसको सोल्व करने में एक सेकंड भी परेशानी नहीं होगी। आप देख सकते हो इसके अंदर one two three four intervals बन गए हुए। सबसे पहले ग्रेटर देन थ्री लेना है आपको, थ्री से ग्रेटर कोई भी वैल्यू पुट कर दो, पॉजिटिव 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 क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा। वन और थ्री के बीच आप वैल्यू पुट कर दो, वन और थ्री के बीच मैंने टू ले लिया भाई, टू पुट करने से positive positive negative, result negative count हो गया। Next minus two to one, minus two से वन तक से जीरो ही ले लो आप, जीरो लेने से नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव बन गया।
माइनस टू से माइनस इन्फिनिटिव, माइनस का थ्री ले लिया, माइनस का थ्री लेने से नेगेटिव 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 बन जाएगा। जब फैक्टर सारे लीनियर होते हैं तो लीनियर इनइक्वलिटी का एक रूल भी होता है, सबसे राइट वाला पॉजिटिव चलेगा, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव इस टाइप से आगे चलता रहता है। ये करने के बाद अब देखिए जहाँ जहाँ साइन आपका पॉजिटिव है वो तो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है, जहाँ नेगेटिव है वो स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग है। तो क्या लिख दोगे यहाँ से, f x is strictly increasing on interval. देखिए पॉजिटिव एक तो ये है भाई, minus two to one union, एक पॉजिटिव यहाँ है, थ्री टू इन्फिनिटी हो जाएगा। नेक्स्ट आप लिख दोगे f x is strictly decreasing on interval. Negative एक तो इधर है आपका, लेफ्ट से स्टार्ट होते हैं, minus infinity to minus half और यूनियन वन टू थ्री बन गया है। ये था अपना क्वेश्चन नंबर एट का सेकेंड पार्ट, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग और स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग। किसी बच्चे के अगर question number three to six में से कोई डाउट भी रह रहे हों तो शायद आज मैंने ये टू क्वेश्चंस और करवा दिए अभी, इनसे वो बचे हुए डाउट भी आपके क्लियर हो सकते हैं। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारा। काम तो वही करना है लेकिन कुछ थोड़ा सा हल्का सा बदलाव आ गया अब अपने पास। अब इन्होंने नेम भी स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग और स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग लिखने की बजाय बताना तो वही है, लेकिन कह रहा है discuss the monotonicity of the following function. तो मोनोटोनिसिटी है वो भी तो क्या है, फंक्शन आइदर स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग और स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग। तो फर्स्ट ही पार्ट है भाई हमारे पास, let f x is equals to e raise to the power a x और ए ग्रेटर देन जीरो। क्या कंडीशन है भाई हमारे पास है, ए ग्रेटर देन जीरो। तो यहाँ से आप लोगों का जो काम है स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग या स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग जो भी हमें बताना है, तो सबसे पहला काम अपना है कि इसका हम डेरिवेटिव फाइंड कर दें। E raise to the power a x as it is, into में पावर का डेरिवेटिव ए आ गया, जो कि a into e raise to the power a x बन गया भाई। क्लियर है। अब अपने क्वेश्चन के अकॉर्डिंग देखिए भाई, गिवन है कि ए ग्रेटर देन जीरो है, ये तो गिवन है अपने पास, तो इसका एक फैक्टर ये तो पॉजिटिव हो गया भाई। दूसरा एक्सपोनेंशियल तो कभी नेगेटिव होता ही नहीं है, ऑलवेज पॉजिटिव होता है भाई। तो यहाँ से आप लोग इसके बारे में क्या लिख सकते हो, and e raise to the power a x is greater than zero. जब ये भी ग्रेटर देन जीरो और ये भी ग्रेटर देन जीरो, तो इसका मतलब क्या हुआ कि फर्स्ट डेरिवेटिव है वो ग्रेटर देन जीरो हो गया। किसके लिए भाई, for all x belongs to real number.
ऑल रियल नंबर के लिए हमारे पास क्या बन गया, ग्रेटर देन जीरो आ गया। तो इसमें एक ही सिंगल कंडीशन बनी और वो क्या बनी, hence f x is strictly increasing for all x या ऑल रियल नंबर्स। ये तो फर्स्ट पार्ट हो गया भाई। नेक्स्ट सेकंड पार्ट देखोगे तो बिल्कुल सेम आपके पास है भाई। Let f x is equals to e raise to the power minus a x है और कंडीशन यहाँ है ए ग्रेटर देन जीरो। जब आप इसका डेरिवेटिव करोगे तो आपके पास बनेगा e raise to the power minus a x into minus a आ गया भाई। क्या बना, minus a into e raise to the power minus a x आ गया। डेरिवेटिव क्लियर है। अब ए ग्रेटर देन जीरो होगा and e raise to the power है वो भी ग्रेटर देन जीरो होगी। तो इसका मतलब क्या हुआ, a into e raise to the power minus a x तो ग्रेटर देन जीरो है, लेकिन इसके आगे इस माइनस होने की वजह से तो minus a into e raise to the power minus a x है वो लेस देन जीरो बन जाएगा, और ये लेस देन जीरो बन गया तो it means आप क्या कह सकते हो, first derivative less than zero. और first derivative less than zero बन गया तो इसका मतलब क्या हुआ हमारे पास, f x is strictly decreasing for all x या फॉर ऑल रियल नंबर्स। देखिए एक माइनस की वजह से फर्स्ट और सेकंड पार्ट में डिफरेंस आ रहा है, वो आपका स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग बन रहा है, ये स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग बन रहा है। नेक्स्ट अपना पार्ट नंबर थर्ड है, let f x is equals to one upon में two whole raise to the power x. क्या भाई, वन अपॉन में two whole raise to the power a x. सबसे पहला काम अपना वही कॉमन है भाई, डेरिवेटिव कर देंगे हम, और यहाँ से अगर इसका डेरिवेटिव करेंगे तो a raise to the power x का याद होगा आपको, a raise to the power x into में लॉग ऑफ ए। अब ये क्या है, वन अपॉन में टू है। ये जितना सिंप्लीफाई हो सकता है उतना इसको सिंप्लीफाई कर दो, और सिंप्लीफाई करोगे तो आपके पास क्या बनेगा, वन अपॉन में two raise to the power x into log of m minus में लॉग ऑफ एन। क्लियर है। अब लॉग वन की वैल्यू क्या होती है, जीरो। लॉग वन की वैल्यू जीरो है तो one upon two raise to the power x into में जीरो माइनस में लॉग ऑफ टू बन गया। तो यहाँ से ये रिजल्ट क्या कहलाएगा अपना, minus log of two into one upon two raise to the power x. यहाँ से क्या बना भाई, ये पॉजिटिव, ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव। अगर ये बाहर माइनस आने की वजह से हमारे पास ये क्या कहलाएगा, आपके पास नेगेटिव ही रिजल्ट कहलाएगा। तो आप क्या कहोगे यहाँ से, F dash x is negative या लेस देन ज़ीरो, और लेस देन ज़ीरो है तो इसका मतलब क्या हो गया, f x is strictly decreasing for all x, all real number के लिए स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग बन जाएगा। ये पार्ट्स कुछ ऐसे सोल्व कर रहे हैं हम लोग जहाँ पे केवल और केवल हमारे पास सिंगल कंडीशन गिवन है भाई। क्या गिवन है? सिंगल कंडीशन गिवन है। ऑल रियल नंबर के लिए वो या तो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग बन रहा है या फिर स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग बन रहा है। नेक्स्ट अपने पास इसी क्वेश्चन का फोर्थ पार्ट है भाई, क्योंकि सारे थोड़ा थोड़ा इनमें डिफरेंस है मैं बता रहा हूँ। इसमें ये कह रहा है let f x is equals to log of x, और लॉग एक्स जब डिफाइंड होता है जब एक्स ग्रेटर देन ज़ीरो, तो फर्स्ट तो अपना वर्क वही है भाई, first derivative log of x का डेरिवेटिव क्या बन गया, वन अपॉन में एक्स बन गया। तो बिल्कुल सिंपल है, कोई प्रॉब्लम ही नहीं आएगी हमें। ये तो गिवन है, ये एक्स ग्रेटर देन ज़ीरो है, गिवन है भाई अपने पास। अगर एक्स ग्रेटर देन ज़ीरो है तो वन अपॉन एक्स है वो भी तो ग्रेटर देन ज़ीरो ही बनेगा। एक्स की वैल्यू अगर पॉजिटिव है तो वन अपॉन एक्स की वैल्यू भी तो पॉजिटिव होगी, और ये पॉजिटिव होने का मतलब है कि आपका first derivative greater than zero हो गया। लेकिन ये ग्रेटर देन ज़ीरो किसके लिए हुआ, यहाँ ऑल रियल नंबर के लिए नहीं हुआ है भाई, यहाँ हुआ है एक्स ग्रेटर देन ज़ीरो के लिए। तो एक्स ग्रेटर देन ज़ीरो के लिए ही आप यहाँ पे लिख सकते हो क्या, f x is strictly increasing, क्या हो जाएगा, strictly increasing for x greater than zero, या पॉजिटिव रियल नंबर कह सकते हो आप। ये था भाई आपका क्वेश्चन नंबर नाइन जो कि कंप्लीट हो गया हमारे पास। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन है, वो कह रहा है prove that the function x square minus x plus one is neither increasing nor decreasing on strictly on minus one to one open interval. Question number ten आपका कह रहा है let f x is equals to x square minus x plus one. तो जब स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग की बात आ रही है तो सबसे पहला पॉइंट तो यही है भाई, क्या फाइंड कर दो, डेरिवेटिव। क्या बना भाई, two x minus one for critical values. Critical values के लिए फर्स्ट डेरिवेटिव को जीरो के इक्वल रखा तो एक्स की वैल्यू वन अपॉन में टू आ गई। एक ही सिंगल वैल्यू आ रही है भाई, सिंगल वैल्यू आ रही है तो वहीं चाहिए नंबर लाइन का यहाँ भी यूज़ कर लो, सिंगल के लिए भी मना ही नहीं है। वन अपॉन में इधर प्लस इन्फिनेटिव इधर माइनस इन्फिनेटिव है भाई। क्या बनेगा, हाफ से ग्रेटर, हाफ से बड़ी संख्या अगर आप इसमें रख दो, हाफ से ग्रेटर वन ही ले लो, वन रखोगे तो पॉजिटिव आ रहा है भाई। हाफ से लेस रख दो, हाफ से लेस में चाहे जीरो ही क्यों ना रख दो, नेगेटिव आ रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, F x is strictly increasing on half to infinitive, f x is strictly decreasing on minus infinitive to half. Minus infinitive to half है वो तो हो गया strictly decreasing, half to infinity हो गया स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग। अपना जो क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है, पॉइंट तो उसके ऊपर है भाई, उसमें ये इंटरवल कह रहा है कि आपके पास आपको तो माइनस वन से प्लस वन बताना है भाई। अब माइनस वन से लेकर के प्लस वन तक बताना है, तो माइनस वन से आप प्लस वन चेक कर लो, माइनस वन से आप तो ये स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग बन रहा है और आपसे लेके आगे वन तक जाएगा तो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है, इसमें तो दोनों आ लिए तो दोनों आ लिए, तो इस इंटरवल पे आप यहाँ पे क्या कहोगे, क्या कहलाएगा भाई हमारे पास, the given function is neither strictly increasing nor strictly decreasing on the interval minus one to one. Minus one to one interval पे ना तो ये स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग होगा और ना ही ये स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग होगा हमारे पास। तो ये था बेटे आपका क्वेश्चन नंबर टेन। इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे, आगे नेक्स्ट वीडियो में करेंगे।